यूपी कॉलिग का मुद्धा गर्माया विद्धापिट के शात्रों ने फुका पुतला जियां उदर प्रतात में हुए धांदली रुपित सचीव की निफ्पी के विरोध में धन्ने पर बैटे शात्रों को समर्थन देने इवन सरकारी तंत्रों वो कॉलिग प्रबंधन को जगाने और अपनी मांगों के लिया दिनांग 9 सितंबर 2020 को शात्र संघ महामंत्री महात्मा गांधी काशी विद्यापीट रिशव पांडे की नित्रियत में महात्मा गांधी काशी विद्यापीट के गेट नंबर एक पर दोपहर बारा बजे उदर प्रताफ कॉलेज के प्रबंधा का पुतला फुका गया लगातार कई दिनों से धरने पर बैठे उधर प्रताप कॉलेज के चात्रों के कोई सुनवाई नहीं हो रही थी उनका सिर्फ यही मांग था कि सचीव ए आर खान की निवक्ति को खारिज कर उन्हें बर्खास किया जा क्योंकि सचीव ए आर खान की निवक्ति और सम्रधानिक तरीके से हुई है जिसका NSUI के कारिकरताओं ने विरोध प्रकट करते हुए छात्र एक्ता के तहत उध्य प्रताप कॉलेज के प्रबंदा का पुतला फुका पुदला दहन करने वालों में मुख्य रूप से चात्र सन महमंत्री रिश्य पांडे, प्रभू पटेल, अंकिप गुट्रा, शुभम कीसरी, गौतम शर्मा आकास पटेल, अभिशेख पांडे साहिल सिंग उपस्थिज रहे केट नमबर एक पर यूपी कॉलेज के प्रबंदा का पुतला फुका है, वहाँ पर लगातार 14 दिन से 6 संग के परदकारी और 6 नेता धरने में बैठे हुए मांगों को लेगे अपने, वहाँ पर यूपी कॉलेज इतना बड़ा महाविद्याला है, जहाँ पर हर एक छात्र नौजवान निकल के हर एक भारत के कोने में जाते हैं और अपने कॉलेज का नाम रसन करते हैं, उस घड़ी में वहाँ के सच्चिव की फरजी निउपती होती, जो अपराधी छवी का है, भदोई का कालीन वेपारी है, और वो अभी कुछ हाली में अपने भाई के हत्या करक तो इतनी बेकार इस्तिती है कि वहां कुछ को सच्चिव बना दिया गया, अब करोणा महामारी में जहां पे पूर्ण रूप से लागडाउन था, परिछा यूजिसी ने आदेश कराया, वहां का हास्टल निखुला गया, यही दो मांगों के लेकर चातरनेता और चातरनेत परिखने आदेवी कातरने छातरने।